नमस्कार, स्वागत है आपका India News Rajasthan में। मैं हूं आपके साथ रिया पांडे। पड़ोसी देश पाकिस्तान और अफगानिस्तान में टेम्परेचर बढ़ने से लो प्रेशर एरिया बन गया है। इस कारण मानसून एक बार फिर से तेजी से एक्टिव हो रहा है, यानी rajasthan में बारिश का दौर दोबारा शुरू होने वाला है। प्रदेश के पूर्वी और दक्षिण जिलों में तो बारिश शुरू भी हो चुकी है। वहीं शनिवार को बीस जिलों में अच्छी बारिश होने का आसार है। मौसम विभाग ने जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, झुंझुनू, सीकर, टोंक, बूंदी, भीलवाड़ा, उदयपुर, सिरोही के माउंट आबू, झालावाड़, बारा, राजसमंद, कोटा, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ जिलों में आसपास के इलाकों में बिजली की गरज चमक के साथ हल्की बारिश, भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इसी के साथ नौ सितंबर से पंद्रह सितंबर तक पूरे देश में भारी बारिश होगी। सितंबर महीने में औसत से ज्यादा एक सौ नौ परसेंट बारिश rajasthan में होगी। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक rajasthan में इस साल मानसून के दौरान अब तक एक जून से इकतीस अगस्त तक कुल पाँच सौ उनतीस पॉइंट नौ मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। यह औसत पैंतालीस परसेंट ज्यादा है। इससे पहले साल उन्नीस सौ चौवालीस में जून, जुलाई और अगस्त महीने के दौरान पूरे देश में कुल छह सौ ग्यारह मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी। पिछले चौबीस घंटों में पूर्व rajasthan में एक से सात सेंटीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई है। पश्चिम rajasthan में एक सेंटीमीटर से कम बारिश रिकॉर्ड हुई है। जयपुर में शुक्रवार से ही बारिश का दौर जारी है। इसके अभी जारी रहने की संभावना है। वहीं rajasthan में अधिकतम तापमान तैंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस रह सकता है। बांसवाड़ा के घोटाला और बुंगड़वाड़, भीलवाड़ा और राजसमंद के अमेट में सबसे ज्यादा सात सेंटीमीटर पानी बरसा है। उधर rajasthan में मानसून की विदाई तय समय पर सितंबर अंत में होने की संभावना है, लेकिन weather फोरकास्ट के मुताबिक उससे पहले rajasthan में भारी बारिश एक दौर और आएगा। पिछले ग्यारह साल का रिकॉर्ड देखें तो अगस्त में चौथी बार आठ इंच तक बारिश हुई है। इससे बार भी बारिश ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अगस्त में औसत से ज्यादा बरसात हुई है, जिसका नतीजा यह रहा कि इस बार पूरे महीने में प्रदेश में सभी बड़े बांध ओवरफ्लो हो गए हैं। वहीं सितंबर में अधिक बारिश के अलर्ट के बाद कहा जा रहा है कि इस बार मानसून अठहत्तर साल का रिकॉर्ड तोड़ेगा। मौसम केंद्र के अनुसार उन्नीस सौ चौवालीस में सर्वाधिक छह सौ ग्यारह एम एम बारिश रिकॉर्ड हुई थी, लेकिन इस बार अगस्त में ही पाँच सौ उनतीस एम एम बारिश हो चुकी है। जयपुर, टोंक, अजमेर के लाइफलाइन बिसलपुर बांध में लगातार पानी आ रहा है। इसके लिए ओवरफ्लो हुए बांध से लगातार पानी की निकासी का दौर दसवें दिन भी जारी है। छब्बीस अगस्त को बांध के दो गेट खोले गए थे। आपको ये अपडेट कैसी लगे हमें लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कर जरूर बताएं। धन्यवाद।